देखिए, देख रहे हैं ना, आलू के पापड़ कितने पतले बने हैं, मेरी फिंगर आपको साफ साफ दिख रही होंगी। तो आज हम बनाएंगे आलू के पापड़ एकदम आसान तरीके से, तो फटाफट से आपके पापड़ बन जाएंगे। और अगर अभी तक आपने पापड़ नहीं बनाए हैं तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, आपके पापड़ बहुत ही जल्दी बन के तैयार होंगे, एकदम क्रिस्पी कुरकुरे। तो आज मैं आपको चार तरीके बताऊंगी पापड़ बनाने के। Hello everyone, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा, और अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें आगे आने वाली वीडियोस के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें आलू ले लेने हैं। तो आलूओं को मैंने बॉयल करके रखा हुआ है और ये आलू थोड़े से हमारे ठंडे भी हो गए हैं, क्योंकि आलूओं को जब आप बॉयल करते हैं उसके बाद बिल्कुल ठंडे ना होने पाएँ, इतना आप ध्यान रखें। तो आलू जैसे हमारे हल्के से ठंडे होंगे तब हम इन्हें छील लेते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने इनको छील लिया है। तो आलू तो हमारे छिल गए हैं। तो अभी देखिए यहाँ पे मैंने सूखी लाल मिर्चें ली हैं। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स है तो वो डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं है अभी। तो मैं इस तरह से जो सूखी लाल मिर्चें होती हैं ना, उन्हें मैं इस तरह से कट कर लूँगी। तो इस तरह से भी आप काट सकते हैं मिर्चियों को, अगर आप इसमें डालना चाहते हैं तो। तो अभी देखिए हमारे जो आलू हैं इनको हम कद्दूकस करेंगे। तो यहाँ पे ये बड़े वाला कद्दूकस ले सकते हैं आप, या फिर ये छोटे वाला। छोटे वाला हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो हम छोटे वाले से ही अपने सारे आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। और इससे ना हमें आलूओं को पीसना पड़ता है और ना ही कुछ, बहुत ही आसान तरीका है। और जब हमारे आलू इस तरह से ग्रेट हो जाएंगे तब हम इनको इस तरह से हाथों से थोड़ा सा मैश कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं मैश करना है। तो जब हम इस तरह से मैश कर लेते हैं थोड़ा सा, तो पापड़ फटते बिल्कुल भी नहीं हैं। और अगर आप इन्हें ग्रेट किए बिना मैश करेंगे तो ये फट जाएंगे, क्योंकि तब छोटी-छोटी गुठलियाँ उनमें रह जाती हैं। तो इसलिए आलू को अच्छे से ग्रेट कर लें, उसके बाद थोड़ा सा मैश कर लें। और अभी हम देखिए जो हमारा ये मिक्सचर है इसको हम दो भागों में डिवाइड कर लेंगे। तो ये मैं क्यों कर रही हूँ ये मैं आपको आगे बताती हूँ। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा ये आलू का मिक्सचर है इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, और अब इसमें डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, साथ ही यहाँ पे धनिया पत्ती डाल देते हैं। और अगर आप इसमें हरी मिर्च डालना चाहते हैं तो भी आप इसमें बारीक बारीक काट के हरी मिर्च डाल सकते हैं। आप करी पत्ता को भी बारीक बारीक काट के इसमें डाल सकते हैं। तो अब देखिए हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और अगर आप इसमें से जो भी नहीं पसंद है वो ना डालें। और अभी देखिए जो मैंने मिक्सचर निकाल के रखा था ना अलग, तो उसमें हम डाल देते हैं काली मिर्च का पाउडर। तो यहाँ पे आज मैं पापड़ दो फ्लेवर के बनाऊंगी, इसलिए मैंने ये आलू का मिक्सचर अलग निकाल के रख दिया था। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मैं नमक भी इसमें डाल दूँगी और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो इसमें मैं धनिया वगैरह कुछ नहीं डालूँगी। तो दो फ्लेवर के पापड़ आप बना सकते हैं, आप अजवाइन डाल सकते हैं, तो जो भी आपको पसंद है वो आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। तो अजवाइन, जीरा और काली मिर्च सारे पापड़ अलग-अलग फ्लेवर के होते हैं ना, तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो अभी देखिए मैं इसकी छोटी-छोटी सी लोइयाँ बना लूँगी।
और देखिए इसमें मैं ये मिर्च मिक्स करना भूल गई थी तो अब मैं इसमें ये मिर्च मिक्स कर दूँगी और इसकी भी मैं लोइयाँ बना लूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने नौ से दस लोइयाँ बना ली हैं तो दोनों फ्लेवर की हमारी ये लोइयाँ हैं। तो अब चलिए पापड़ बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक पॉलीथीन ले लेते हैं। तो पॉलीथीन आप कोई सी भी ले सकते हैं, जैसे नमक की थैली होती है उसको कट करके ले सकते हैं अच्छे से धुल के, या फिर आप कोई भी बर्तन वगैरह आते हैं वो ले सकते हैं। तो उसमें हम देखिए इस तरह से थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं। अब हम एक लोई लेते हैं, इस तरह से बीच में रख देंगे और पॉलीथीन को फोल्ड कर देते हैं। तो अब देखिए एक हम प्लेट लेंगे, अब प्लेट को थोड़ा सा प्रेस करेंगे और यहाँ पे देखिए इस तरह से हमारा जो पापड़ है बनके तैयार हो जाएगा। तो जहाँ पे आपको थोड़ा सा मोटा लगे तो वहाँ पे आप फिंगर से उसको ठीक कर दीजिए। और देखिए हमारा ये पापड़ बनके तैयार हो गया है। तो अब हम इसको एक प्लास्टिक सीट पे डाल देते हैं। आप चाहें तो आप इसको कॉटन कपड़े पे भी डाल सकते हैं, उस पर भी आसानी से छूट जाता है। तो अभी देखिए दूसरा तरीका आपको बताती हूँ मैं। तो अभी हम वही पॉलीथीन लेते हैं, थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और अभी देखिए इसको हम पॉलीथीन को फोल्ड कर देते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है बेलन, तो बेलन से भी इस तरह से आप बेल सकते हैं। ये वाला तरीका बहुत ही अच्छा है। इस तरह से आप पापड़ बनाएंगे ना तो एकदम आपके गोल पापड़ बनके तैयार होंगे, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो देखिए यहाँ पे अब हम इसको खोलते हैं पॉलीथीन को और एक हम टिफ़िन लेते हैं, बड़े साइज़ का छोटे साइज़ का जैसा भी आप ले सकते हैं। और इस तरह से हम इसको शेप दे देंगे। और ये जो पापड़ है ना दिखने में बहुत ही क्यूट लगता है, बहुत ही प्यारा बन के तैयार होता है हमारा पापड़। तो इस तरह से भी आप बना सकते हैं। तो इस तरह से बहुत ही आसान है, फटाफट से बेलिए बिना टेंशन लिए हुए। और उसके बाद हम पॉलीथीन को खोलेंगे, उसके बाद हम उसको कट कर देंगे टिफ़िन या फिर कटोरी से। तो इस तरह से बहुत ही अच्छा एकदम गोल हमारा पापड़ बन जाता है। अब आपको बताती हूँ तीसरा तरीका पापड़ बनाने का। तो यहाँ पे हमें एक पॉलीथीन लेनी है। पॉलीथीन में हमें सेंटर में आलू की लोई रख लेनी है और हमें पन्नी को फोल्ड कर देना है और हमें ऊपर से टिफ़िन या फिर कोई भारी चीज़ से इसको प्रेस कर देना है। अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते हैं तो आप इस तरह से फिंगर से भी बना सकते हैं, क्योंकि पहले हम लोग ऐसे ही बनाते थे अपनी दादी और मम्मी के साथ। तो जब हम छोटे-छोटे थे तो ऐसे भी बना सकते हैं। और चौथा तरीका जो मैं आपको बताऊंगी, उस तरह से अगर आप पापड़ बनाएंगे तो आपके मिनटों में सारे पापड़ बन के तैयार हो जाएंगे। तो अभी तो मैं फ़िलहाल यहाँ किचन काउंटर पे ही आपको बना के दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने छोटी पॉलीथीन ली है। तो अगर आपकी बड़ी पॉलीथीन है, आप छत पे बना रहे हैं धूप में, तो वहाँ पे एक साथ आप 10 से 12, 20 से 25 लोइयाँ इस तरह से रख सकते हैं। उसके बाद आपको एक छोटी पॉलीथीन लेनी है। तो लोइयाँ देखिए थोड़ी-थोड़ी गैप में रखनी है और एक छोटी पॉलीथीन को हम इस तरह से ऊपर से रख देंगे। और यहाँ पे हमें एक प्लेट लेनी है या फिर आप कोई पत्थर ले सकते हैं, कोई भारी वेट वाला होना चाहिए बर्तन। तो इस तरह से हम प्रेस कर देंगे और इसको हम उठाते जाएंगे और हम ये पन्नी दूसरे पे रख देंगे, दूसरी लोई पे, और इसको भी हम इस तरह से प्रेस कर देंगे। देखिए तो इस तरह से बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसान तरीका है ये। बहुत जल्दी आपके पापड़ बन जाएंगे, फटाफट से आप बना पाएंगे।
देखिए इस तरह से मतलब एक साथ सारी लोइयाँ आप पॉलीथीन पर रख लीजिए, उसके बाद एक छोटी पॉलीथीन लीजिए, उसको लोई के ऊपर रख रख के इसको इस तरह से प्रेस करते जाइए और पॉलीथीन को छुड़ाते जाइए और बस हमारे इस तरह से पापड़ बन के तैयार हो जाएंगे। तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको मेरा कौन सा तरीका सबसे अच्छा लगा। और देखिए बाकी के पापड़ मैंने छत पे बनाए हैं। तो मैंने चौथा तरीका जो आपको बताया था वैसे ही मैंने ये सारे पापड़ बनाए हैं और बहुत ही जल्दी ये फटाफट से बन गए हैं। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ। तो करीब एक घंटे के बाद मैं छत पे आई हूँ दोबारा। तो एक घंटे में ये पापड़ जो है हमारे थोड़े से सूख भी गए हैं। देखिए मैं आपको अभी छुड़ा के दिखाती हूँ। और ये बिल्कुल भी चिपकते नहीं है, मैंने पॉलीथीन में कोई तेल वगैरह नहीं लगाया है और एकदम पतले से हमारे पापड़ बने हैं। देखिए आप देख सकते हैं, देखिए कितने पतले हैं। तो बनाने में बहुत ही आसान है और पूरी वीडियो आप देखिएगा, आगे भी मैं आपको फ्राई करके भी दिखाती हूँ। और देखिए ये पापड़ कितना पतला है। तो सारे पापड़ ऐसे ही बने हैं, आप पतले या फिर छोटे या फिर बड़े अपने हिसाब से बना सकते हैं। और यहाँ पे देखिए ये हमारा ब्लैक पेपर वाला पापड़ है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा ये भी। तो आप इसमें कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं, काली मिर्च, जीरा या फिर अजवाइन। तो इस तरह से मैं इन्हें सुखा लूँगी। और अभी देखिए मेरे जो पापड़ हैं अच्छे से सूख चुके हैं। तो देखिए इन्हें मैंने दो दिन सुखाया है, क्योंकि दो दिन सुखाने के बाद आप इन्हें साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। फ़िलहाल ये एक ही दिन में सूख जाते हैं, लेकिन इन्हें दो दिन आप सुखा लेना क्योंकि आपको स्टोर करना है तो। और देखिए कितने पतले पापड़ हैं। तो चलिए अब हम इनको फ्राई करके देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने तेल गरम कर लिया है और तेल हमारा बहुत ज़्यादा नहीं गर्म होना चाहिए, तेल हमारा मीडियम हॉट हो तभी हमें ये पापड़ फ्राई करने हैं, क्योंकि अगर आपका तेल गर्म होगा ना बहुत ज़्यादा तो पापड़ ये जल जाएंगे और इनका कलर भी बहुत डार्क हो जाएगा। तो देखिए मैंने ये पापड़ फ्राई कर लिए हैं और इनका क्रिस्प आप सुनिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं ये। तो आप भी बनाइए ये पापड़। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।